डरने वाली कोई बात नहीं है, ये रीडिंग की क्लास है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो आप दस पंद्रह हज़ार देकर लेते हो, हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए क्लास लेकर आए हैं।
Reading reading multiple choice question में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट गलती करते हैं, बट आज आपको सिखाऊंगा multiple choice question A B C D में से एक क्वेश्चन का जो आंसर है हंड्रेड परसेंट राइट कैसे लिया जाता है।
क्लास ऐसे ही कंटिन्यू चलती रहेगी। उससे पहले बात करेंगे prediction प्लस पीडीएफ के बारे में। पहले समझते हैं prediction पीडीएफ होती क्या है। Prediction पीडीएफ होती है रियल एग्जाम टेस्ट होते हैं, real exam listening, reading, writing और स्पीकिंग। प्लस अगर बात करें हमें सेम लेवल की, सेम पैटर्न की हमें देखने को मिलती है हमारे रियल एग्जाम में। हाई चांसेस होते हैं हमारे उसी में से एग्जाम देखने को मिलता है। You can see on your screen level difficult to moderate type की हमें देखने को मिलती है। रीडिंग प्लस रिजल्ट की बात करें, चाहे फिफ्थ अटेम्प्ट हो, चाहे फर्स्ट अटेम्प्ट हो, चाहे नाइन बैंड स्कोर लेने का टारगेट हो, ielts wala India के स्टूडेंट्स ने वो भी अचीव किया है जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। किसी भी स्टूडेंट को prediction चाहिए, ऐसे वाला रिजल्ट लेकर आना है तो पहले आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा, उन पीडीएफ के ऊपर आपको वर्क करना पड़ेगा, उनको समझना पड़ेगा, तब आप ऐसा स्कोर ले सकते हो। और ऐसी पीडीएफ लेने के लिए आपको हमें whatsapp के ऊपर मैसेज करना होगा। अगर कोई और प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट में बॉक्स में हमारे साथ शेयर कर सकते हो।
स्टार्ट दिस वीडियो एंड पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना हमारे एफर्ट्स के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर है। अगर इसका एक क्वेश्चन पूछा गया है हमारे से कि what is the negative effect of rice. Rice क्या होता है? चावल जिसे हम बोलते हैं, जो हम खेतों में उगाते हैं। इसका उसने क्या पूछा है? एक नेगेटिव इफेक्ट किसका पूछा है? राइस का। अगर हम इसके ट्रायंगल की बात करें तो ये जैसे आपने देखा ना फ्लक्चुएशन से होती है, ऐसे कर कर यहाँ आ गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आ गया, तो मतलब कि यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ पर एंड होता है। नेगेटिव इफेक्ट ऑफ राइस हमें ये पता करना है, कभी मत भूलना क्या पता करना है, नेगेटिव इफेक्ट। बात करते हैं ए, बी, सी और डी क्वेश्चन की। सबसे पहले वहीं चलते हैं। तो यहाँ पर उसने क्या करा, it is a regular part more than half of the world populations diet, कि इट इज रेगुलर पार्ट, कि ये डेली का पार्ट है, मतलब हम डेली चावल खाते हैं। Then half of the world, आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन है जो इसकी डाइट लेती है, मतलब कि सुबह शाम या फिर दोपहर में आधे से ज़्यादा लोग इसको खाते हैं। सैकड़ीज, सैकड़े में क्या कह रहा है वो?
सेकंड क्या कह रहा है हमें, यहाँ पर सेकंड की बात करें तो राइस पैडीज मतलब कि जो हम राइस उगाते हैं, जोना वगैरह आते हैं, इमिट मोर मिथेन, मतलब emit more methane than coal mining industry, मतलब कोयल की जो माइनिंग इंडस्ट्रीज होती हैं जिसे हम माइनिंग करते हैं, कोयल की जब माइनिंग करते हैं खदानों में जाकर, तो मिथेन है जो ज़्यादा प्रोड्यूस होता है किसके रिगार्डिंग, देन कोयल, किसके, एक राइस पैडी से, किसके कंपैरिजन में, एक कोयले की माइनिंग करते हैं जब कोयले की माइनिंग टाइम, ठीक है, ये हमारा बी है। सी की बात करें तो plantations, it is its plantation produce, कि जो इसके प्लांट वगैरह हैं वो प्रोड्यूस करते हैं सेवनटीन परसेंट, सतारह percent of the world total methane emission, कि सतारह परसेंट वर्ल्ड सारी दुनिया की टोटल मीथेन है वो क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। फोर्थ की बात करें तो ये कोई उनका होगा, rice hair genetically modified sort Sabia to which harmful for health, ये कोई वहाँ मतलब नाम वगैरह हो सकता है कोई, जैसे कोरोना नाम आया था बीमारी का, या फिर इसके अलावा कोई और, कि वो मॉडिफाइड सॉर्ट है कि जो बहुत ज़्यादा हार्मफुल है फॉर हेल्थ। अब ये चारों पॉइंट मुझे मिल चुके हैं। अब चारों पॉइंट की मैं डेफिनेशन को फाइंड करता हूँ। चलो हम चलते हैं ऊपर अपने पैराग्राफ में, तो यहाँ से हम जाकर इसको रीड करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। तो यहाँ पर वो क्या कर रहा है, more than half of the global population release rice and regular part their diet. किया ये बात सच है कि more than half the global global population की बात कर रहा है वो, ग्लोबल पॉपुलेशन मतलब वो वगैरह खाती है, बट यहाँ पर उसने बट बोला मतलब कि ये मेरा पहले का आंसर नहीं है, क्योंकि यही एक पॉइंट होते हैं, कीवर्ड्स होते हैं जो सीखने हैं। यहाँ पर उसने बोल तो दिया हमें, यहाँ पर देख it is a regular part of more than world population diet, यहाँ पर बिल्कुल सही बोला। हमें क्या लगा कि मेरा आंसर ए आएगा, हमें ये फील हुआ, बट नहीं, वहाँ पर उसने साथ के साथ ही हमें क्या बता दिया, यहाँ पर बट बोल दिया। बट का मतलब है कि ये मेरे वाला आंसर अब नहीं रहा, क्योंकि उसने आगे कोई ना कोई इसके बारे में रीज़न बताना है और ये मेरा आंसर कैंसिल हो जाएगा। अब मतलब मेरे पास ओनली तीन पॉइंट बचे हैं, तीन पॉइंट बचे हैं बी, सी और डी। मुझे बी, सी, डी और में फाइंड करना है कि मेरा राइट आंसर क्या है। आगे चलते हैं, बट की बात, rice paddies have a down side for the plant, कि ये जोने की जो चावल होते हैं ये डाउन साइड होते हैं फॉर द प्लांट के लिए। They produce as much as 17% of the world total methane, कि जो सतारह परसेंट वर्ल्ड की मिथेन, मिथेन को वो क्या कहते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, पैदा करते हैं। That that is even more than coal coal mining emission, की कोयले की मीनिंग से भी ज़्यादा, which makes ten percent total, कि जो ज़्यादा से ज़्यादा टेन परसेंट बनाती है। सो क्रिस कोई वहाँ का विज्ञानी है जिसका नाम है, ठीक है, plant biomatic that that Pacific Northern National Laboratory, की वहाँ की एक नेशनल।
नेशनल लेबोरेटरी है जहाँ पर स्पेंट द पास्ट टेन ईयर, दस साल डेवलपिंग किए गए किसको, एक सुसीबिया टू बीमारी की है, बीमारी वगैरह उसको genetically modified rice plant that emits almost no methane, कि वहाँ पर मॉडिफाई किया गया कि जो राइस प्लांट है उसमें इमिट ऑलमोस्ट नो मथेन, कोई ज़्यादा मथेन नहीं होती। मुझे मेरा आंसर मिल चुका है, आपका आंसर क्या है मुझे कमेंट में जरूर बताएं। Please below the comment, leave करें कमेंट में आपका आंसर क्या है। अब यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर क्या कर रहा है कि उसने सिर्फ ये बात बोली है कि राइस है जेनेटिकली मॉडिफाइड ये और विच हार्म फॉर हेल्थ, कि जो हार्मफुल है फॉर हेल्थ के लिए राइस प्रोड्यूस करते हैं वो चीज़। बट यहाँ पर देखिए इसके ऑपोजिट आंसर बता रहा है कि उसने टेन दस साल लेबोरेटरी में दिए हैं इस बीमारी को मॉडिफाइड राइस प्लांट दैट, कि इसमें कोई मथेन नहीं होती, मतलब कि ये ऑपोजिट बात कर रहा है, यहाँ पर कोई बात नहीं हो रही अफेक्ट को लेकर राइस के, ठीक है। तो मतलब मेरा आंसर ए भी कैंसिल हो गया था, ध्यान से समझ गए, ए भी मेरा कैंसिल हो गया था और मेरा आंसर डी भी कैंसिल हो चुका है। अब मेरे पास बचे हैं बी और सी। मुझे बी और सी में से क्या कर रहा है यहाँ पर, rice plants emit more methane than coal mining. यहाँ पर उसने क्या कहा था कि राइस प्लांट है वो ज़्यादा मीथेन क्रिएट करते हैं कोयले माइनिंग माइनिंग से ज़्यादा, तो कोयले की जो माइनिंग वगैरह होती है। बट लास्ट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर उसने क्या कहा है कि rice plant that almost no methane, कि ऑलमोस्ट कोई मीथेन वहाँ पर नहीं देखी जाती। तो अब मतलब कि मेरा बी आंसर भी कैंसिल हो चुका, क्योंकि यहाँ तो राइस की बात कर रहा है प्लांट की, तो बी आंसर भी मेरा कैंसिल, बचा है मेरे पास एक सी। तो मेरा राइट आंसर क्या है, एक सी आंसर है, ठीक है जी। अब मैं आपको नीचे लेकर चलता हूँ, यहाँ पर कुछ उसकी डेफिनेशंस दी गई हैं कि ऐसा क्यों हुआ। ये, ये आपकी सबसे ज़्यादा हेल्प करेगी आंसर, क्वेश्चन का आंसर समझने की, बहुत ज़्यादा, मतलब कि बहुत ज़्यादा। चलो यहाँ पर आंसर एक ही बात कर रहा है, give us true but completely opposite information from what we are looking for the first sentence, कि ये कंप्लीटली ट्रू था बट ऑपोजिट साइड इसने दी। क्यों ऑपोजिट क्यों कर रहा है कि वहां पर बट लगाया गया था, बट के बाद ही हमें हमारा आंसर मिला। More than half the global population relies on rice regular part of their diet, तो यहाँ पर ऑपोजिट की वो बात कर रहा था। But it is a positive effect, ये एक पॉजिटिव इफेक्ट है, नॉट ए नेगेटिव। हमें क्या फाइंड करना है, हमें इसका ऑपोजिट फाइंड करना था, नेगेटिव। ये एक पॉजिटिव का साइन दे रहा है and we are looking negative. समझ में आया? तो बस इस चीज़ को समझने में ही आप कई मिनट लगा देते हो, जिसकी वजह से आपका आंसर रॉन्ग हो जाता है। आई होप आज के बाद आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन तो रॉन्ग नहीं होंगे जो मैंने आपको सिखाया, अगर वो आप कीप इट रखोगे अपने माइंड में। यहाँ पर देख सकते हो, also give us a true information but is not what you are asked about, कि इंफॉर्मेशन सही थी बट जो मैं फाइंड कर रहा था मुझे वो नहीं मिला। Look at the third sentence which contains information about the B uses that even more of coal mining which makes ten percent total, कि सिर्फ ओनली दस परसेंट ही वो टोटल मतलब निकाला जाता था, निकाला जाता था उनसे। सेंटेंस यूज नहीं होने, highlight negative effect not है स्टेट, स्टेट का मतलब कोई नेगेटिव इफेक्ट इसमें शो नहीं करा गया। चलो सी बाद में देखेंगे क्योंकि ये राइट आंसर है। पहले चलते हैं हम डी के ऊपर। डी का आंसर देख सकते हो कि पूरा उसके लिए जो हमें दिया गया है इट्स हार्मफुल, तो वो हमारे बिल्कुल ऑपोजिट है, मतलब कंफ्यूज यू, कि हमें वो कंफ्यूज करने के लिए डाला गया था कि आप इससे कंफ्यूज हो जाओ। अब मेरा राइट आंसर है वो है सी। चलो मैं सी आप सी के ऊपर ले ही आया। ये देखिए answer is right correct C. The second sentence clearly उसने क्लियर कर दिया कि राइस पैडीज है जो down side for the plant to they produce 17% the world total methane emission. Down side मतलब कि एक नेगेटिव इफेक्ट, ठीक है जी। As you see it's a very important to search keyword for their synonym, तो हमें इसलिए कहा जाता है कि सिनोनिम के ऊपर फोकस करो अगर आपको 9 बैंड स्कोर लेने हैं। वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।